नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है आर्य समाज शुद्ध ज्ञान कर्मों से युक्त मनुष्य का निर्माण करता है। आज के इस लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान मनमोहन कुमार आर्य देहरादून से। आइए विषय की ओर चलते हैं। देश और समाज की सबसे बड़ी आवश्यकता है कि सभी मनुष्यों की बुद्धि और शरीर के बल का पूर्ण विकास कर उन्हें शुद्ध ज्ञान शक्ति संपन्न कर मनुष्य बनाया जाए। ऐसे ही व्यक्ति देश समाज के लिए उत्तम चरित्रवान देशभक्त परोपकार की भावना से युक्त होते हैं वह देश व समाज के लिए लाभदायक होते हैं। यह कार्य करता हुआ कोई संगठन दिखता नहीं है। सृष्टि के आरंभ काल से ही यह कार्य वेद व वैदिक जीवन पद्धति के द्वारा होता आया है। महाभारत युद्ध के बाद वेदों के विलुप्त हो जाने के बाद से यह कार्य होना अवरुद्ध हो गया था। महाभारत युद्ध के बाद देश और विश्व में जो मनुष्य उत्पन्न हुए वह शुद्ध ज्ञान की दृष्टि से हीन प्रतीत होते हैं। यदि वह शुद्ध ज्ञान से युक्त होते तो संसार में अविद्या, अज्ञान, अंधविश्वास, पाखंड, कुरीतियाँ आदि प्रचलन में नहीं होती। इसके साथ ही कहीं कोई अविद्या युक्त मत मतांतर पंथ संप्रदाय स्थापित प्रचलित ना होता। इसके विपरीत शुद्ध ज्ञान विज्ञान पर आधारित एक ही मत पंथ और संगठन विश्व में होता। जैसा सृष्टि के आरंभ में महाभारत युद्ध के पूरे विश्व में वैदिक धर्म का संगठन था, जिसे संसार के सभी लोग मानते थे। वेदों के अनुयायी ऋषि मुनि इस वैदिक धर्म का देश देशांतर में प्रचार करते हुए उच्च चारित्रिक नियमों का पालन करते कराते हुए समाज को सभी प्रकार के अज्ञान व पाखंडों से मुक्त रखते थे। आर्य समाज कोई नया संगठन नहीं है, नाम नया कह सकते हैं, परंतु यह कार्य वही करता है जो महान वेदों के ज्ञानी, ईश्वर का साक्षात्कार करे हुए ऋषि मुनि और विद्वान किया करते थे। आर्य समाज व इसके संस्थापक ऋषि दयानंद सरस्वती ने वेदों के सभी मंत्रों, सिद्धांतों, मान्यताओं की परीक्षा की थी और उन्हें ईश्वरप्रद ज्ञान विज्ञान के सिद्धांतों के सर्वथा अनुकूल पाया था। आज भी यही स्थिति है। वैदिक सिद्धांतों का पालन करने से मनुष्य को अभ्युदय, निश्रेयस की प्राप्ति होती है। ऐसा अन्य किसी मत व जीवन पद्धति से प्राप्त होना संभव नहीं होता। आर्य समाज अपनी सभी मान्यताओं की परीक्षा व विवेचना करता है। सभी मान्यताओं के तर्कों के आधार पर प्रतिष्ठित होने पर ही उन्हें स्वीकार कर उनका जन प्रचार करता है। आर्य समाज का अपना एक मत पुस्तक है जिसकी सब मान्यताओं वेदों से ली गई है, जो सृष्टि को बने हुए लगभग एक पॉइंट नाइन छः अरब वर्ष के बाद भी आज सार्वजनिक, प्रासंगिक और व्यावहारिक है। संसार में वेद सबसे पुराने और आद्य ग्रंथ हैं। वेदों के ज्ञान के अनुकूल उनकी व्याख्याओं के युक्त ज्ञान ऋषियों के ग्रंथों में भी उपलब्ध होता है। वैदिक साहित्य के समान सत्य पर आधारित ज्ञान मत मतांतर की पुस्तकों में उपलब्ध नहीं होता, जिनमें सत्य ज्ञान व वेद विरुद्ध कथन विद्यमान न हो। वेद सत्य व अहिंसा का पालन करने कराने वाले आदर्श ग्रंथ हैं। सभी मत मतांतरों में ग्रंथों का सर्वथा वेदानुकूल होना आवश्यक एवं अनिवार्य है। ऐसा होने पर ही संसार में सर्वत्र सुख व शांति स्थापित होकर मनुष्य परस्पर सौहार्द के साथ रहते हुए अभ्युदय व निश्रेयस को प्राप्त हो सकते हैं। अतः आर्य समाज द्वारा वेदों को अपनाना सारे संसार के लिए एक आदर्श है, जिसे सब मतों के आचार्यों को जानकर अपने अपने मत को भी विश्व के मनुष्य समुदाय के लिए हित व लाभकारी बनाने का प्रयत्न करना चाहिए। ऋषि दयानंद ने वेदों के सभी सिद्धांतों और मान्यताओं का जन जन में प्रचार करने के लिए आर्य भाषा हिंदी में जिस प्रचार ग्रंथ की रचना की है उसका नाम सत्यार्थ प्रकाश है।
सत्यार्थ प्रकाश की भूमिका में अपने ग्रंथ की रचना का प्रयोजन बताते हुए वह लिखते हैं कि मेरा इस ग्रंथ को बनाने का मुख्य प्रयोजन सत्य सत्य अर्थ का प्रकाश करना है। अर्थात जो सत्य है उसको सत्य और मिथ्या जो है उसको मिथ्या ही प्रतिपादित करना, सत्य ग्रंथ अर्थ समझाना प्रकाश समझा गया है। वह सत्य नहीं कहता जो सत्य के स्थान में असत्य और असत्य के स्थान में सत्य का प्रकाश किया जाए, किंतु जो पदार्थ जैसा है उसको वैसा ही कहना, लिखना और मानना सत्य कहलाता है। जो मनुष्य पक्षपाती होता है वह अपने असत्य को भी सत्य और दूसरे विरोधी मत वाले के सत्य को भी असत्य सिद्ध करने में प्रवृत्त होता है, इसीलिए वह सत्य मत को प्राप्त नहीं हो सकता। इसीलिए विद्वान आपतों जो सब समय ईश्वर को प्राप्त होकर उसी में रमण करते और लीन रहते हैं, का मुख्य यही काम होता है कि उपदेश व लेख द्वारा सब मनुष्यों के सामने सत्य और असत्य का स्वरूप समर्पित कर दे। पश्चात वे स्वयं अपना हित अहित समझकर सत्य का ग्रहण करें, मिथ्य अर्थ का परित्याग करें, सदा आनंद में रहें। ऋषि दयानंद ने उपयुक्त पंक्तियों में जो लिखा है वह अकाट्य सत्य व व्यवहारिक ज्ञान है। सत्यार्थ प्रकाश का अध्ययन करने पर सत्यार्थ प्रकाश सहित ऋषि दयानंद के सभी ग्रंथ विद्या के ग्रंथ सिद्ध होते हैं, जो अज्ञान व अंधविश्वासों से सर्वथा रहित हैं। सत्यार्थ प्रकाश के सभी मत मतांतरों के साथ निष्पक्षता और न्याय का अनुकरण करते हुए उस कप की अविद्यायुक्त बातों का प्रकाश किया गया है, जिनसे समाज में अशांति उत्पन्न होती है और जो मनुष्य के जीवन की उन्नति में बाधक बनते हैं। अतः देश व समाज में सुख, शांति और कल्याण के विस्तार के लिए मत मतांतरों की सभी मान्यताओं की परीक्षा और समीक्षा आवश्यक है। उन्हें सत्य पर स्थिर और स्थित किया जाना समय की आवश्यकता है। यही कार्य ऋषि दयानंद ने अपने समय में आरंभ किया था। यही कार्य सृष्टि के आरंभ में महाभारत काल तक हमारे समस्त ऋषि मुनि विद्वान आप्त पुरुषों द्वारा किया गया था। जब तक यह कार्य किया जाता रहा, भारत विश्व में चक्रवर्ती राज्य ऐश्वर्य को प्राप्त था। जब से वेदों से पृथक और दूर हुआ है, तभी से देश व समाज में अशांति, दुख, पराधीनता, अंधविश्वास आदि की वृद्धि प्राप्त हुई है। हमें अपमानित होना पड़ा है। आर्य समाज वेद, वैदिक साहित्य, सत्यार्थ प्रकाश आदि ग्रंथों के आधार पर मनुष्य का निर्माण करता है। वेद उच्च चारित्रिक मापदंडों के पोषक हैं, जिसका प्रचार और पोषण आर्य समाज करता है। आर्य समाज अपने सभी सदस्यों और अन्य को भी ईश्वर व आत्मा विषयक सत्य ज्ञान उपलब्ध कराता है। ईश्वर व आत्मा का ज्ञान प्राप्त कर सभी मनुष्य ईश्वर की स्तुति, प्रार्थना, उपासना, भक्ति में प्रवृत्त होते हैं। इससे अविद्या दूर होती है। मनुष्य को ईश्वर की कृपा, सहाय और आश्रय प्राप्त होता है। मनुष्य के दुर्गुण, दुर्व्यसन, दुख दूर हो जाते हैं। आत्मा की उन्नति होती है। ईश्वर से आत्मबल व सत्प्रेरणाएं प्राप्त होती हैं। दान व परोपकार की प्रवृत्ति में वृद्धि प्राप्त होती है। मनुष्य सत्य व ज्ञान से दूर होता है। स्वाध्याय, सत्संग, चिंतन, मनन, ध्यान से अपने ज्ञान को बढ़ाता हुआ उसे प्रवचन और प्रचार के द्वारा पुष्ट करता है।
उपासना, अग्निहोत्र यज्ञ, वेदाध्ययन सहित वैदिक साहित्य के अध्ययन, समाज उत्थान के कार्यों में उसका यश और गौरव बढ़ता है। वह श्रेष्ठ चरित्रवान बनता है। मातृवत परदारेषु परद्रव्येषु लोष्टवत आत्मवत सर्वत्र भूतेषु यह पश्यति सपंडितः। नीतिसार अर्थात दूसरी सभी स्त्रियां माता के समान, दूसरों का धन मिट्टी के समान है, सभी प्राणी अपनी आत्मा के समान है। इस नीतिसार के वचन का वैदिक धर्मी पालन करते हैं। वैदिक धर्मी पुरुषार्थी बनता है, देशभक्ति से संपन्न होता है, देश के लिए बलिदान की भावनाओं से युक्त होकर समाज में एक आदर्श उपस्थित करता है। स्वदेशी संस्कृति, परंपराओं और धार्मिक मान्यताओं जो सत्य पर आधारित होती हैं उनके प्रति समर्पित होता है। वह विदेशी अपसंस्कृति, वहाँ से मिलने वाले प्रलोभनों का शिकार नहीं होता। वह अपनी संस्कृति को विदेशियों द्वारा प्रवर्तित मत और ब्रह्मों को अच्छा न मानकर अपने महान पूर्वजों व वेद व ऋषि मुनियों की परंपराओं को आदर्श मानता है। वह सत्य की दृष्टि से आवश्यक होने पर उसी में सुधार करता है। आर्य समाज द्वारा स्वदेशी पर्वों और महापुरुषों की जयंतियों को मनाने की परंपरा को पुष्ट और प्रचलित किया जाता है। शिक्षा व ज्ञान का प्रचार, अविद्या व अंधविश्वासों का खंडन किया जाता है। समाज में विद्यमान अवैदिक अनुचित परंपराओं का आर्य समाज विरोध और सुधार करता है। ऐसा करने से ही एक शुद्ध ज्ञानवान, शुद्ध कर्मयोगी और पुरुषार्थी मनुष्य का निर्माण होता है। इस कार्य को आर्य समाज ने अपने 145 वर्षों के इतिहास में बहुत उत्तमता से किया। देश में वेद और समृद्ध विरोधी शक्तियों के सहयोग न करने पर धर्मांतरण जैसी प्रवृत्तियों को गुप्त रूप से प्रवृत्त करने और अपने अपने मत का संख्या बढ़ाकर देश का सांस्कृतिक स्वरूप बिगाड़ने के प्रयत्न देखे जाते हैं। आर्य समाज इस स्थिति में अपने जन्म काल से ही परिचित और सतर्क है। इसे अपने बंधुओं के सहयोग से आवश्यकता है, तभी आर्य समाज शुद्ध मनुष्य बनाने के अपने मिशन में सफल हो सकता है। यही देश व विश्व के सुख शांति की स्थापना करने की सबसे प्रभावशाली योजना है। मानव के जीवन व चरित्र की सुधार किया जाए, अगर उसे शुद्ध ज्ञान और परोपकार के कार्यों में प्रवृत्त किया जाए, यह कार्य वेद व आर्य समाज को अपनाने पर ही हो सकता है। इस पर देश के बुद्धिजीवियों, मनुष्यों, मनीषियों को विचार करना चाहिए। आर्य समाज को भी अपने भीतर आई निष्क्रियता, संगठन की दुर्बलता पर विचार कर उसे ओजस्वी और तेजस्वी बनाने पर विचार करना चाहिए। अपनी कमियों और खामियों को दूर करना चाहिए। वेद व आर्य समाज देश व विश्व को सुखी और संपन्न बनाने सहित सबको न्याय प्रदान कर उन्नत बनाने की एक निर्दोष और संपूर्ण व्यवस्था है। सबको आर्य समाज को अपनाना चाहिए, आर्य समाज से सहयोग करना चाहिए। ओम। प्रस्तुत लेख के लेखक थे वैदिक विद्वान मनमोहन कुमार आर्य देहरादून से। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों के जीवन के प्रेरक प्रसंगों के लिए, वैदिक भजनों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें ताकि जब भी कोई नया वीडियो आए उसकी अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। धन्यवाद।